Bihar को आजकल special status और Vishesh Rajya Ka Darja देने की बात काफ़ी चर्चा में चल रही है। आज हम इस वीडियो में इस पर चर्चा करेंगे कि आखिर ये Vishesh Rajya Ka Darja होता क्या है, इसकी क्या-क्या शर्तें होती हैं और Vishesh Rajya Ka Darja देने के बाद राज्य को कौन-कौन सी सुविधाएँ मिलती हैं और इसकी शुरुआत कब हुई। तो चलिए सबसे पहले इस पर बात कर लेते हैं कि आखिर ये Vishesh Rajya Ka Darja क्या होता है और ये कैसे मिलता है। देखिए, किसी भी राज्य को special status का दर्जा तब दिया जाता है जब उसकी भौगोलिक सीमाएँ और सामाजिक और आर्थिक स्थिति काफ़ी ख़राब होती है और साथ ही उनके दुर्गम पहाड़ी इलाके और उस राज्य की सीमा किसी दूसरे देश से लगती हो, जिसके कारण वहाँ पर उद्योग धंधे नहीं चल पा रहे हों, ताकि उसका विकास हो सके और वो दूसरे राज्यों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ सके। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि वहाँ पर उद्योग धंधों का खड़ा ना हो पाना वहाँ की बेरोजगारी का सबसे बड़ा कारण हो जाता है, जिस वजह से उस राज्य की आर्थिक स्थिति भी कमज़ोर पड़ जाती है। और इस प्रकार जिस राज्य की आर्थिक स्थिति ही कमज़ोर पड़ जाती है तो उसका विकास कैसे होगा, और इसी को ध्यान में रखकर केंद्र सरकार राज्यों को Vishesh Rajya Ka Darja देती है ताकि वो दूसरे राज्यों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ सके और उनको कुछ विशेष फंड और पैकेज की सुविधाएँ भी केंद्र सरकार देती है। और साथ ही केंद्र सरकार उनको टैक्सेस में भी काफ़ी राहत देती है ताकि वहाँ पर प्राइवेट कंपनी अपने उद्योग धंधे लगाकर वहाँ के लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करा सके और उस क्षेत्र का विकास हो सके। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी शुरुआत कब और कैसे हुई। देखिए, इसकी शुरुआत तीसरी पंचवर्षीय योजना के समय मानी जाती है, जब 1961 से 66 और 66 से 69 के बीच में केंद्र सरकार फंड देने के लिए राज्यों को कोई निश्चित फॉर्मूला अपना नहीं रही थी। वो सीधे ही ऐसे योजना के तहत, प्लान के तहत राज्यों को फंड दिया करती थी। लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर में केंद्र सरकार एक फॉर्मूला बनाती है और वो फॉर्मूला था गाडगिल फॉर्मूला। इसके तहत वो तीन राज्यों को Vishesh Rajya Ka Darja देती है और उन तीन राज्यों में थे असम, नागालैंड और जम्मू कश्मीर। उसके बाद इस फॉर्मूले के तहत राज्यों को Vishesh Rajya Ka Darja दिया जाने लगा और विशेष सुविधाएँ प्रोवाइड करवानी शुरू कर दी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं राज्य को special status के बाद कौन-कौन सी सुविधाएँ प्रोवाइड करवाई जाती हैं। पहली सुविधा जो राज्य को दी जाती है वो ये है कि उनको एक्साइज और कस्टम ड्यूटीज़, इनकम टैक्स एवं कॉरपोरेट टैक्स में बड़ी राहत दी जाती है। दूसरा ये है कि उनको केंद्रीय बजट के योजित व्यय का तीस फीसदी Vishesh darja वाले राज्य के विकास पर खर्च किया जाता है। तीसरी सुविधा ये है कि Vishesh darja प्राप्त राज्यों को केंद्र सरकार से जो फंड मिलता है उसमें से नब्बे फीसदी अनुदान होता है और सिर्फ दस फीसदी कर्ज होता है।
और इस कर्ज पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं लिया जाता। सामान्य राज्य को जो फंड मिलता है उसमें से सत्तर फीसदी अनुदान होता है और बाकी तीस फीसदी कर्ज होता है। तो ये थी वो सुविधाएँ जो Vishesh Rajya Ka Darja प्राप्त करने के बाद राज्य को प्रोवाइड करवाई जाती हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि Vishesh Rajya Ka Darja किन राज्यों को दिया जा सकता है या यूँ कहिए कि उनके लिए कौन-कौन सी शर्तें होती हैं। तो सबसे पहली शर्त ये होती है कि वे राज्य जहाँ पर पहाड़ी और दुर्गम क्षेत्र हो उनको दिया जा सकता है। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े हो। तीसरा, जनसंख्या का घनत्व काफ़ी कम हो या फिर जनजातीय आबादी की संख्या ज़्यादा हो। चौथा, प्रति व्यक्ति आय और गैर कर राजस्व काफ़ी कम हो। पांचवा, बुनियादी ढांचे का अभाव हो और आर्थिक रूप से काफ़ी पिछड़ा हुआ हो। ये सभी शर्तें किसी भी राज्य को Vishesh Rajya Ka Darja दिलवाने के लिए रखी जाती हैं।